नमस्कार, मैं हूं Neha Pant. News18 India पर अब वक्त हुआ है आपके फेवरेट डिबेट शो का, Hum Toh Poochenge. आज 17वीं lok sabha के सांसदों ने सदन में शपथ ली, लेकिन ये शपथ ग्रहण समारोह भी विवादों से बच नहीं सका। UP के संभल से समाजवादी पार्टी के सांसद Shafiqur Rahman Barq ने lok sabha में बताया कि वो vande मातरम नहीं कहेंगे। vande मातरम कहना उनके मजहब के खिलाफ है। हालांकि बर्क को ये बताने की जरूरत नहीं थी, लेकिन उन्होंने ये जानबूझकर किया। कहा इससे पहले भी वो संसद में एक बार राष्ट्रगीत का अपमान कर चुके हैं। एक तरफ बर्क ने ये किया तो दूसरी ओर सदन में Asaduddin Owaisi के शपथ ग्रहण के दौरान जय श्री राम के नारे लगे। जाहिर है अति किसी भी चीज की बुरी है, वो चाहे जिस तरफ से हो। इसीलिए आज Hum Toh Poochenge पहला बड़ा सवाल, क्या कुछ नेता धर्म की आड़ लेकर राष्ट्रीय प्रतीकों का अपमान करते हैं? दूसरा सवाल, क्या राष्ट्रगीत को कानूनन सबके लिए अनिवार्य कर देना चाहिए? और तीसरा सवाल, क्या हमारे सांसद शपथ ग्रहण की गंभीरता कम कर रहे हैं? इन सवालों पर आज बड़े पैनल के साथ बड़ी चर्चा, लेकिन सबसे पहले नजर पूरे घटनाक्रम पर।
ये एक शहीद की अंतिम यात्रा है, इसलिए आंसू बहाने से बचिए। जिस मां ने अपना बेटा खोया है, जिस पत्नी ने अपने सपनों का राजकुमार खोया है, उसे गर्व से सलाम। उसे आप भी vande मातरम कहिए, लेकिन जरा ठहरिए। मिलिए संभल से हमारे माननीय सांसद से। 17वीं lok sabha में सांसदों का शपथ ग्रहण था। माननीय ने भी शपथ ली, लेकिन उसके बाद जो कहा वो भी सुनिए।
कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India जिंदाबाद। और जहां तक देखिए vande मातरम का ताल्लुक है, वो it is against the Islam, we can not.
माननीय से किसी ने पूछा नहीं था, लेकिन जनाब Shafiqur Rahman Barq खुद से ये बताया कि vande मातरम कहना उनके मजहब के खिलाफ।
vande Mataram का ताल्लुक है, वो it is against the Islam, we can not follow it.
अगर आपको अब भी नहीं लगता कि ये उकसाने वाली हरकत है, तो आप बेहद मासूम हैं। और उकसाने वाली ऐसी हरकतों के बाद ही चिढ़ाने वाले ऐसे नारे भी लगते हैं। Asaduddin Owaisi के शपथ ग्रहण के दौरान हुई इस हरकत का समर्थन नहीं किया जा सकता, लेकिन क्रिया की प्रतिक्रिया इसी तरह होती। हालांकि उनकी पार्टी ने इसका प्रतिवाद भी किया।
जाकर वो इस तरह के नारेबाजी।
करते हैं। तो मैं उनको याद दिलाना चाहूँगा कि आप संविधान भी याद कर लो, याद कर लो और मुजफ्फरपुर के अंदर जो बच्चों की हत्या डेथ हो रही है उसको भी याद करो आप, और उसके बाद इस तरह की बात करो। आपको वहाँ स्लोगनिंग के लिए नहीं भेजा है, नारे लगाने नहीं भेजा है।
लेकिन सियासी हलके में Shafiqur Rahman Barq के बयान पर तीखी प्रतिक्रिया हुई।
ये उनका अनपढ़पना है। देखिए वो इतनी उम्र हो गई सब इससे ये आज हमको पता चला कि सफ़ेद दाढ़ी या सफ़ेद बाल होने से ज़रूरी नहीं कि आप मेच्योर हो गए। इससे पता चलता है कितने जाहिल हैं। तो इनकी जहालत आज झलकी और वो जहालत पूरे देश को दिखा रहे हैं और बता रहे हैं कि हाँ मैं जाहिल हूँ।
जाहिर है देश से बड़ा कुछ भी नहीं है। देश है तो हम हैं, देश है तो आप हैं, देश है तो ये संसद है, देश है तो ये सियासत है। इसलिए नेताओं को सोचना होगा कि वो उकसाने वाली हरकतों से बाज आए। हो सकता है आपका धर्म कुछ चीजों की इजाजत न देता हो, लेकिन जब आप बेवजह इसे जाहिर करते हैं तो ये उकसाने वाली हरकत है। इसलिए Hum Toh Poochenge, क्या संसद में वन्दे मातरम् पर ऐतराज धार्मिक कट्टरता नहीं?
एक बार फिर से सुन लीजिए आज का सबसे बड़ा सवाल। हमारा सवाल है, क्या संसद में वन्दे मातरम् पर एतराज धार्मिक कट्टरता नहीं है? ट्विटर पर आप अपनी राय हैशटैग एचटीपी और हैशटैग vande matram के जरिए हम तक जरूर पहुंचाइए। आज की बड़ी चर्चा के लिए खास मेहमान हमारे साथ जुड़ गए हैं। आइए मैं आपका उनसे परिचय करा दूं। हमारे साथ बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता Prem Shukla जी आज की इस चर्चा में मौजूद हैं। हम हिंदू के संस्थापक Ajay Gautam जी भी आज की इस चर्चा का हिस्सा हैं। ऑल India इमाम एसोसिएशन के अध्यक्ष Maulana Sajid Rashidi जी भी आज की इस चर्चा में हमारे साथ रहेंगे। इसके अलावा दो और खास मेहमान हमारे साथ हैं। मैं आपको बता दूं, ऑल India एमआईएम के प्रवक्ता जो हैं Sayed Asim Wakar साहब, वो आज की इस चर्चा का हिस्सा हैं और उनके साथ इस चर्चा में भाग ले रही हैं राजनीतिक विश्लेषक Shubrastha भी। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले असीम वकार साहब, मैं चर्चा की शुरुआत आपसे करना चाहूंगी और आप जान ही गए होंगे तो पूरा देश जान गया है कि आज जब सांसद अपनी शपथ ले रहे थे उस दौरान समाजवादी पार्टी के सांसद जो हैं Shafiqur Rahman Barq साहब, उन्होंने शपथ ली और उसके बाद कहा वन्दे मातरम् कहना इस्लाम के खिलाफ है। क्या आप उनकी सोच से सहमत हैं?
Shafiqur Rahman Barq साहब ने ये क्या कहा? बहुत सी चीज़ें हैं जो दूसरे मज़हबों में हलाल हैं, हमारे यहाँ हराम हैं, तो हम तो नहीं करते, लेकिन हम उनको तो नहीं रोकते दूसरे मज़हब वालों को। अब वन्दे मातरम् अगर कोई कह रहा है और किसी के यहाँ है, जायज़ है, तो उसमें हमें क्या एतराज़ है? सर, ये हिंदुस्तान जो है ये गुलदस्ता है, इसमें बहुत तरह के फूल हैं, इसमें बहुत तरह के मज़हब हैं, सबको अपनी बात और अपनी आइडियोलॉजी मानने का अधिकार है।
कोई हमसे अगर कहे कि आप कहिए तो हम एतराज़ करेंगे साहब हमारे क्या नहीं है। लेकिन अगर कोई हमसे कह नहीं रहा है कहने के लिए और ख़ुद अगर कोई काम कर रहा है, अपने मज़हब के हिसाब से कर रहा है, तो हमें कोई हक नहीं उस पर टिप्पणी करने का।
असीम वकार साहब, आपने ठीक कहा, ये देश सेक्युलर है।
अगर हम पर कोई चीज़ ला दी जाए, हम पर कोई चीज़ ला दी जाए, जी
मैंने नहीं नहीं मैंने मैंने यही आपसे पूछा, मैं जानती हूँ आप ऑल India एमआईएम के प्रवक्ता हैं और आपका कोई मतलब नहीं बनता जो Shafiqur Rahman Barq की बात को आप डिफेंड करें या सफाई दें। मैं तो उनके बयान पे नहीं, मैं जो सोच, जो बात कही गई है, यानी कि वन्दे मातरम जो इस देश का राष्ट्रगीत है, वो बोलना, वन्दे मातरम कहना इस्लाम के खिलाफ है। क्या असीम वकार इस बात से इत्तेफाक रखते हैं? क्या वो भी मानते हैं कि vande mataram कहना इस्लाम के खिलाफ है?
नहीं, देखिए हमारे यहाँ हम लोग सिर्फ अल्लाह की इबादत कर सकते हैं, अल्लाह की वंदना कर सकते हैं, अल्लाह की ही पूजा होती है हमारे यहाँ, अल्लाह के अलावा हम किसी की वंदना नहीं कर सकते, ये हमारा मज़हब है। लेकिन अगर हम ये चाहें कि Neha Pant भी हमारे मज़हब पे चले तो ये ज़्यादती होगी।
हम्म
Neha Pant का अपना मज़हब है, Neha Pant अपने मज़हब पे रहें और मैं अपने मज़हब पे रहूं, ना मैं Neha Pant को फोर्स करूं ना Neha Pant मुझे फोर्स करें।
तो मतलब आप कह रहे हैं कि शफीकुर Shafiqur Rahman बर्क ने कुछ गलत नहीं कहा, आप यही कह रहे हैं ना वकार साहब कि Shafiqur Rahman Barq ने कुछ गलत नहीं कहा जब उन्होंने कहा कि इस्लाम में इजाजत नहीं है।
नहीं नहीं, देखिए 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 मौजू क्या है कि जब हमारे सांसद जनाब असद ओवैसी साहब शपथ के लिए खड़े हुए तो संसद में जय श्री राम और दूसरे तरह के नारे गूंजने लगे।
हाँ।
तो असद ओवैसी साहब ने तो एतराज़ नहीं किया, उन्होंने तो हंसकर कहा कि और ज़ोर से लगाइए, और तेज़ लगाइए, और ज़ोर से लगाइए। किसने एतराज़ किया? आप लोगों ने अपने नारे लगाए, किसी मुसलमान सांसद ने अगर एतराज़ किया हो कि नहीं आप ना लगाइए तो आप बताइए।
हम्म
मैं देख रहा हूँ एक सांसद थे, उन्होंने जय महाकाली का नारा लगाया, तो किसी का कोई एतराज़ नहीं है।
हम्म हम्म
आप अपने मज़हब पर रहें, अपने नारे लगाएं, लेकिन हमें पूरा अधिकार है अपने मज़हब पर चलने का, अपने मज़हब के आइडियोलॉजी पे चलने का।
ठीक है,
हम अपने मज़हब को मानते हैं, आप अपने मज़हब को मानिए।
मैं समझ गई आपकी बात, मैं समझ गई कि इस देश में सब अपने मजहब को माने और उसके हिसाब से आचरण करें। लेकिन मुझे एक बात बताइए, मैं आगे बढ़ते हुए आपसे पूछ रही हूँ वकार साहब, कोई अगर इस्लाम को मानता है, इस्लाम धर्म में विश्वास करता है और अगर वो vande mataram कहे तो क्या वो गुनाह कर रहा है?
देखिए बहुत से लोग ऐसे हैं, समाजवादी पार्टी में बहुत से मुसलमान ऐसे हैं, कांग्रेस में बहुत से मुसलमान ऐसे हैं, बीजेपी में भी बहुत से मुसलमान ऐसे हैं जो ये नारा लगाते हैं। उनकी अपनी सोच है, उनका अपना आइडियोलॉजी है। अब आसिम वकार तो उनको रोकने नहीं जाएंगे, ना असद ओवैसी साहब उनको रोकने जा रहे हैं।
हम्म
हमारे सदर जनाब असद ओवैसी साहब ने कई बार ये बात कही है कि आज़ाद मुल्क है, हम सब आज़ाद हैं, इस्लाम भी किसी के ऊपर कोई अपनी आइडियोलॉजी थोपता नहीं है।
हम्म
आपका नहीं दिल चाह रहा है आप जो कर रहे हैं करिए, लेकिन आप हमें फोर्स नहीं कर सकते। आप मेरी बात की गहराई को समझें।
नहीं, मैं समझ गई, मैंने इसीलिए आपको मंच दिया, मैंने आपको मंच दिया कि आप अपनी बात रखें।
मैं आपको नाम लेके बताता हूं, शहनवाज जी, शहनवाज साहब लगाते हैं, मुख्तार अब्बास साहब लगाते हैं।
आप Prem Shukla जी, आप बताइए क्यों विलन बनाया जा रहा है? फिर वो कह रहे हैं कि भाई धर्म है हमारा, हमारा धर्म इजाजत नहीं देता है तो हम नहीं कहते हैं, लेकिन हम दूसरों को नहीं रोकते हैं ये कहने से। तो Shafiqur Rahman Barq ने गलत क्या कहा?
देखिए देखिए, एक मजहबी मजलिस होती है और दूसरी होती है राष्ट्र के संविधान की व्यवस्था बनाने वाली, विधि का दायित्व लेने वाली सबसे बड़ी हमारी संस्था संसद।
हम्म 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 हम्म
संसद संविधान के नियमों के, संसदीय प्रणाली के अनुकूल चलेगा।
ठीक बात।
संसद में आप जो हैं, आप मजहबी रिसाले अगर सिद्ध करना पढ़ने आएंगे तो अगर मजहब पर चर्चा हो तो उसकी परमिशन होगी, लेकिन आप मजहबी चीज़ें नहीं ला सकेंगे।
हाँ।
ये इसलिए मैं कह रहा हूँ कि vande मातरम पर भारत की संविधान सभा में विस्तृत चर्चा हुई, इसको राष्ट्रगीत भारत की संविधान सभा ने माना और उसके दो पदों को कहा कि ये राष्ट्रगीत है, शेष पदों में वंदना का जिक्र है, इसलिए उसको राष्ट्रगीत का अंश नहीं माना, उस समग्र vande मातरम का अंश है वो।
हम्म हम्म
और तब तमाम उसमें जो मुस्लिम हमारे जो बड़े विद्वान थे उस संविधान सभा में, उन्होंने भी इसको स्वीकारा है।
हम्म हम्म
और विभाजन की प्रक्रिया जो प्रारंभ होती है, मुस्लिम लीग और कांग्रेस के मंच पे शुरू हुआ कि हम vande मातरम पूरा नहीं गाएंगे, यहां से शुरू हुआ। और उस पर जो है पंडित मदन मोहन मालवीय का अध्यक्षीय भाषण है जिसमें कहा गया कि vande मातरम कहीं से वंदना का प्रतीक नहीं है, कांग्रेस का स्टैंड, मेरा स्टैंड नहीं है।
हम्म
लेकिन आज जब इस तरह की हरकतें होती हैं, भारत माता की जय लोग बोल रहे थे, एक सांसद महोदय ने, वो आम के सांसद हैं, वो खड़े हुए और वो उन्होंने आपत्ति कर दी कि ये हमारे जो है शपथ विधि का अंश नहीं है।
हम्म हम्म
और फिर आप आज जब
नहीं, पर वो कह रहे हैं ना कि असदुद्दीन ओवैसी शपथ लेने गए और वहां पे धार्मिक नारे लग रहे हैं, जय श्री राम का नारा लग रहा है,
जय श्री राम धार्मिक नारा ही नहीं है,
तो क्या नारा है?
जय श्री राम एक बिल्कुल धर्म से जो भारतीयता से जुड़ा नारा है।
धर्म से जुड़ा नारा नहीं है?
भारतीयता में धर्म एक अंग है, भारतीयता में धर्म एक अंग है, भारतीयता में, लेकिन भारत देश ने स्वीकारा है।
आप मुस्कुरा क्यों रहे हैं असीम वकार साहब? तो फिर ठीक है, फिर असदुद्दीन ओवैसी ने अल्लाह अकबर भी कह दिया,
नहीं नहीं, अल्लाह अकबर कहने का वहां प्रक्रिया नहीं है,
जय श्री राम कहने की है, कहाँ है?
है क्योंकि वो उन्होंने नारा, उन्होंने शपथ लेते हुए नहीं कहा है, वो सदन में कहने के अधिकारी हैं,
असीम वकार जवाब दीजिए, जय श्री राम कह सकते हैं, अल्लाह अकबर कैसे कह दिया असदुद्दीन ओवैसी ने? पूछ रहे हैं यहाँ पर Prem Shukla जी।
संवैधानिक प्रक्रिया से कहिए, कोई मना नहीं करेगा।
देखिए, जब आज़ादी की आज़ादी की लड़ाई लड़ी जा रही थी तो उस वक्त हर मजहब के मानने वाले ने अपना एक नारा लगाया था। जो मुसलमान थे वो अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जब जंग कर रहे थे तो उसमें हमारे उलमाए कराम ने जब भी जंग लड़ी उसमें नारा तकबीर अल्लाह अकबर का नारा लगा। अल्लाह अकबर का मतलब है अल्लाह, ईश्वर, जिसको भी आप मानते हैं वो सबसे बड़ा है।
आपका, आप जिसको मानते हैं वो भी बड़ा है, जो हम जिसको मानते हैं वो भी बड़ा है, सबसे बड़ा है।
हम भी हम ब्रह्मास्त्र मानते हैं तो हम ब्रह्मास्त्र का नारा नहीं लगाने लगेंगे ना।
दुनिया मुझसे बड़ा और कायनात मुझसे बड़ा कुछ नहीं है। सुनिए सर, सुनिए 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 सुनिए,
शपथ के बाद भारत माता की जय पर आपत्ति हुई, कल का ही उदाहरण है जी, कल का। मैं और कोई नारा नहीं लगा सकते। किसी ने शपथ लेते ही जय श्री राम कहा क्या?
अब आप, अब आप सुनिए सुनिए, अब बात सुनिए सुनिए।
किसी ने,
देखिए मैं देखिए मैं चीखता पुकारता नहीं हूं।
किसने शपथ लेते ही जय श्री राम कहा? कहा किसी ने?
तो आपको इस बात पर आपत्ति है कि शपथ
अगर जिन लोगों को जय श्री, जिन
आप
लेने के
लोगों को, जिन लोगों
संवैधानिक
बाद अल्लाह अकबर क्यों
को
प्रक्रिया के बाहर जा रहे हैं।
कहा Asaduddin Owaisi ने?
नहीं, चूंकि उन्होंने यहां इसी सदन में वाम ने आपत्ति की कि भारत माता की जय नहीं कह सकते, और उस आपत्ति पर रूलिंग आई,
इनकी आपत्ति से कुछ नहीं होता है। देखिए एक बात समझिए, ये बैठे हैं lok sabha के बाहर।
हाँ,
उस आपत्ति पर रूलिंग आई कि सिर्फ शपथ पढ़ा जाए, रूलिंग
अब सुनिए, आप टेक्निकल पॉइंट सुनिए, अब आप, आप टेक्निकल पॉइंट सुनिए,
पर आप
आई सिर्फ शपथ
अब आप टेक्निकल
टेक्निकल पॉइंट
पढ़ा जाए।
पॉइंट सुनिए,
मिस कर रहे हैं क्या?
अरे
असीम वकार कह रहे हैं आप टेक्निकल पॉइंट मिस कर रहे हैं।
इनके, इनके कहने से कुछ नहीं होता।
सुनिए उनको क्या कह रहे हैं, फिर काउंटर दीजिएगा।
मैं कैसे मिस कर रहा हूं? मैं संविधान की
अब सुनिए नहीं, आप नहीं
कौन सा टेक्निकल पॉइंट?
संसदीय प्रक्रिया का ही बता रहा हूं।
मुझसे सुनिए, अब आप, मैं बता रहा हूं आपसे, अरे मुझसे सुनिए, अब आप टेक्निकल पॉइंट सुनिए मुझसे।
हाँ, कौन सा टेक्निकल पॉइंट असीम वकार
नेहा मुझे एक, एक लाइन दीजिए।
जी?
इनके यहां बैठकर एतराज करने से कुछ नहीं होता है। अगर भारतीय जनता पार्टी के सांसदों में हिम्मत है तो संसद की जो कार्रवाई में दर्ज हो गया है असद ओवैसी साहब का शपथ ग्रहण, जिसमें उन्होंने अल्लाह अकबर का नारा लगाया है, आप ऐतराज करके उसको निकलवाइए उससे कार्रवाई से, तो आप देखिएगा फिर lok sabha में आपने जो नारे लगाए हैं उनको भी कार्रवाई से निकालना पड़ेगा, उनको भी कार्रवाई से निकालना पड़ेगा।
अरे हम कोई तालिबान वाले थोड़े हैं जी। हम लोग अल्लाह अकबर लगाने पे किसी प्रतिबंध लगाते, आप जय श्री राम कहते ही, vande मातरम कहते ही आपका धर्म खतरे में आ जाता है।
आप भाई हमें भी कोई एतराज नहीं है, आप लगाइए, हमें कोई एतराज नहीं है, हमें कोई एतराज नहीं है, आप लगाइए,
आपका धर्म इतना कमजोर कैसे हो गया जी? आपका धर्म तो बड़ा विशाल है, बड़ा ज्ञानी है, बड़ा बहादुर होने की क्लेम्स है उसके, और वो इतना कमजोर है।
हमें कोई एतराज नहीं है, हमें कोई एतराज नहीं है।
vande मातरम कह दिया, खतरे में आ गया, ये खतरे में आ जाता है।
हमारे नेता जनाब असद ओवैसी साहब ने मुस्कुराकर जवाब दिया और जोर से लगाओ कहा, कोई एतराज उन्होंने नहीं किया।
अगर अगर जो है ए आर रहमान दुनिया के क्या ओवैसी से छोटे मुसलमान है जो vande मातरम गाते हैं और माँ तुझे सलाम भी गाते हैं।
हमारे नेता, आप लोगों से गलती हो गई मोहतरमा, आप लोगों से गलती हो गई। सुनिए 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 सर, सुन लीजिए प्रेम भाई, प्रेम भाई सुनिए, प्रेम भाई सुन लीजिए, थोड़ी सीख
ए आर रहमान ओवैसी साहब से हल्के मुसलमान है क्या? व्यक्तित्व तो हल्का है।
मैं मैं एक मिनट, मैं एक मिनट विषय पे वापस आ रही हूं, ठीक है?
लीजिए मुझसे।
मैंने आप दोनों को बोलने का मौका दिया, एक मिनट वकार साहब और Prem Shukla जी, मैंने आप दोनों को बोलने का मौका दिया।
प्रेम साहब सुन लीजिए।
हम दरअसल राष्ट्रगीत vande मातरम पर चर्चा कर रहे हैं, उसके अलावा जितने भी और नारे लगे हैं उन पर भी हम आगे आएंगे, लेकिन सबसे पहले बात देश की, बात राष्ट्रगीत की, और इसी पर मैं Maulana Sajid Rashidi को लेकर आना चाहूंगी। आप मौलाना है साजिद रशीदी, मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि अगर vande मातरम जो इस देश का राष्ट्रगीत है, अगर वो गाया जाता है, अगर vande मातरम कहा जाता है, तो उस पर मौलाना साहब की सोच क्या है? क्या वाकई में vande मातरम बोलना गैर इस्लामिक है इस देश में?
नेहा जी, मेरी सोच से देश नहीं चलेगा, ये देश चलेगा संविधान से।
आप भी इस देश के एक नागरिक हैं कि नहीं है?
नहीं नहीं, मेरी सोच से सुन लीजिए, मेरी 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 पूरी बात सुन लीजिए, मेरी सुन लीजिए।
देश तो संविधान से चलेगा, ये तो सब जानते हैं मौलाना साहब।
ये देश चलेगा संविधान से।
आपको याद होगा मद्रास हाई कोर्ट ने एक फैसला दिया था 2017 में और ये कहा था कि आप गाएं लेकिन इसको थोपा नहीं जा सकता, नंबर एक। दूसरे, सुप्रीम कोर्ट ने भी ये अभी 2018 का फैसला है, ये कहा था सुप्रीम कोर्ट ने कि अगर राष्ट्रगान पर भी कोई खड़ा नहीं होना चाहता तो ये उसका अपना अधिकार है, उसके खिलाफ कोई अपील नहीं की जा सकती, कोई केस नहीं लगाया जा सकता। जब हमारा संविधान इतना क्लियर है कि हम किसी को दबाव नहीं डाल सकते, हमारा कोर्ट भी इस बात को कह रहा है। आप मुझे सिर्फ बताइए, अभी Prem Shukla जी ने कहा और सब मानते भी हैं कि हमारा पार्लियामेंट, सो एक मिनट मैं बात पूरी कर लूं, मैं बात पूरी सुन लीजिए पहले, मैं बात पूरी कर लूं।
हम्म अच्छा, तो मतलब जो जो एक मिनट एक मिनट मौलाना साहब, मतलब जो बात नहीं नहीं आप अपनी बात पूरी कीजिए मौलाना साहब, मैं सिर्फ एक स्पष्टीकरण ले रही हूँ, आप अपनी बात पूरी कीजिएगा।
नेहा जी, मैं आपके मतलब की तो कहूंगा नहीं, मैं तो अपनी बात कहूंगा, सुन लीजिए मेरी पूरी, नहीं मेरी पूरी सुनिए पे स्पष्टीकरण मुझे देने दीजिए ना,
सुनिए ना मौलाना साहब, स्पष्टीकरण तो कम से कम मुझे स्पष्टीकरण तो लेने दीजिए। अगर मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है तो क्या मुझे इजाजत नहीं है कि मैं मौलाना साहब को रोक के कह सकूं कि मुझे समझ नहीं आया या वो इस्लाम के खिलाफ है?
मुझे मुझे देने दीजिए ना।
नहीं है ना।
आपको समझ इसलिए नहीं आएगा क्योंकि मैंने जवाब आपके अनुकूल नहीं दिया,
मैं सुनिए ना, नहीं नहीं मौलाना साहब, आप मेरे बारे में अपनी राय मत बनाइए जैसे मैं आपके बारे में अपनी राय नहीं बना रही हूं।
नहीं आपके अनुकूल जवाब नहीं दिया ना मैंने।
मैंने आपसे क्या कहा, मैं आपसे, आपने अपनी एक बात रखी आपने, मैं उस पर कह रही हूं, मतलब जो बात Shafiqur Rahman Barq कह रहे हैं आप उस बात को जायज ठहरा रहे हैं, क्या मैं ये कह सकती हूँ?
चलिए बताइए।
यही कह रहे हैं ना आप?
नहीं, आप मुझे एक चीज़ बताइए, अगर हम बात इस्लाम की करते हैं तो आप लोग कहते हैं ये इस्लामिक देश नहीं है। हम अगर संविधान की अगर हम संविधान की बात करते हैं तो आप कहते हैं इस्लाम क्या कहता है।
मैंने कब कहा मौलाना साहब, मैं तो सवाल पूछ रही हूँ।
आप मुझे बता दीजिए हम जवाब क्या दें, मुझे बताइए ना।
नहीं नहीं नहीं, आप मुझे बताइए, बर्क साहब की बात से आप सहमत हैं या नहीं है?
जब हम क्लियर जब हम क्लियर ये कह रहे हैं, अरे फिर फिर
वो कह रहे हैं इस्लाम के खिलाफ है vande मातरम बोलना, मेरा यही सवाल था आपसे।
देखिए 24 जनवरी 1950, नेहा जी अलाउ मी,
वही बात, आप घुमा फिरा के एक ही जगह क्यों आ रहे हैं, सुन लीजिए ना।
एक मिनट, मैं आ रही हूँ आपके पास।
अरे भाई साहब, आप आपका नंबर आएगा, आप बोल लीजिएगा।
हाँ
मैं सिर्फ इतनी बात कहना चाहता हूं, ना तो Shafiqur रहमान के कहने से ये देश चलेगा, ना साजिद रशीदी की सोच पर यह देश चलेगा, ना इस्लामिक देश है ये कि आप इस्लामी कानून को नाफिज कर सकेंगे। ये देश संविधान से चलेगा। संविधान जो कहता है, संविधान ने ये कहा है कि आप अपने मजहब पर अमल कीजिए, हिंदू अपने मजहब पर अमल करे, सिख अपने मजहब पर अमल करे, हर आदमी अपने मजहब पर अमल करे और हर आदमी को आज़ादी है।
हम्म
बताइए कहा कि नहीं कहा है? अगर कोई vande मातरम कह रहा है तो कहने दीजिए, अगर कोई हमसे फोर्स करेगा,
अच्छा एक बात बताइए, राष्ट्रगीत आप माने या ना माने मौलाना साहब, खुदा को मानते हैं नहीं मानते आप?
क्या चीज,
मैं कह रही हूँ राष्ट्रगीत को माने या ना माने, खुदा को मानते हैं, अल्लाह को मानते हैं आप?
ये कौन सा मुसलमान बगैर खुदा के माने कैसे हो सकता है? ये कौन सा सवाल कर लिया आपने?
हाँ ठीक है, अच्छी बात है ना, सवाल ही तो किया है, इस देश में सवाल करने की आजादी है।
ये तो सवाल ही बड़ा अजीब है, बेतुका सवाल है। मुसलमान है ही वही जो खुदा को मानता है, हैं?
नहीं नहीं, मुझे बहुत अच्छा लगा आपने ये जवाब दिया, मुझे बहुत अच्छा लगा। आपने एक बात कही थी मौलाना साहब, आपने कहा कि किसी पर जोर जबरदस्ती करके आप किसी से कुछ नहीं बुलवा सकते हैं।
जी।
कुछ विजुअल्स मैं आपके सामने, इसीलिए मैं बर्क साहब की बार बार बात कर रही थी और आप उसे नजरअंदाज कर रहे थे।
हम्म।
कुछ विजुअल्स आपके सामने मैं अभी प्ले करने जा रही हूँ Shafiqur Rahman Barq के।
Shafiqur Rahman Barq को क्या किसी ने फोर्स किया था कि वो वन्दे मातरम कहें? क्या उन, किसी ने उनका हाथ पकड़ के कहा था आप शपथ पूरी नहीं कर सकते जब तक आप राष्ट्रगीत नहीं गाएंगे?
मैंने विजुअल सुनिए, आप उसका जवाब दे देता हूँ, आप सुनिए उसका जवाब दे देता हूँ,
Shafiqur Rahman Barq संविधान की शपथ लेते हैं, अल्लाह के नाम पर शपथ लेते हैं सांसद बनने की, जिसका उनको
Allow me, allow me Neha ji, Neha ji, Neha ji, ये दो तरीके का इस्लाम है।
आप उसका जवाब दे दूं, मैं
अधिकार है मौलाना साहब,
नेहा जी, दो
जवाब दे दूं।
और उसके बाद राष्ट्र की वफादारी की बात करके वो कहते हैं हम वन्दे मातरम नहीं गाएंगे।
तरीके का इस्लाम है इस देश में। नेहा जी, नेहा जी, इस इस दुनिया में दो तरीके
क्या जरूरत थी उन्हें ये कहने की? क्यों कहा उन्होंने?
ये पक्के, सुनिए
का इस्लाम है।
क्या वो सियासत नहीं कर रहे हैं?
ने,
नेहा जी सुनिए तो सही, इस इस देश में इस देश में दो तरीके का इस्लाम है।
नेहा जी, ये पक्के मुसलमान हैं, इनको पता है इस्लाम कै तरह के हैं, ये बताएंगे अब आपको,
हम्म
एक इस्लाम वो था जब देश के जो मुस्लिम स्वतंत्रता सेनानी थे, जब फांसी पे चढ़ते थे तो vande मातरम बोल के फांसी के फंदे को चूम के फांसी पे लटक जाया करते थे, एक उनका इस्लाम था।
सुन लीजिए अब।
लाहौर से एक अखबार निकलता था vande मातरम, आप गूगल कर लीजिए मिल जाएगा। vande मातरम अखबार जो निकालने वाले थे और उसमें जितने भी काम करने वाले थे वो सारे मुसलमान थे और पक्के मुसलमान थे, पांच टाइम के नमाजी थे। अभी मैं कह रहा हूं लाइव में गूगल कर के दिखा दीजिए उसका विजुअल। उनका वो जो vande मातरम के नाम से अखबार छापते थे उनका इस्लाम अलग था। मोहम्मद रफी थे, पूरी दुनिया में उनको गाया और माना जाता है। मोहम्मद रफी vande मातरम गाते थे, मोहम्मद रफी रामधुन भी गाते थे, लेकिन उनका इस्लाम अलग था। लेकिन ये एक अलग तरीके का इस्लाम इस देश के अंदर पैदा हो गया। रही बात उसकी जो कहा 24 जनवरी 1950 को देश की संविधान सभा ने इसको अडॉप्ट किया। राष्ट्रगीत और राष्ट्रगीत को संसद में गाना और उसके सम्मान में खड़ा होना मैंडेटरी है, अनिवार्य है। बता दीजिए कौन से सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट की जजमेंट है जो कहती है कि जो पार्लियामेंट के अंदर होने वाली प्रक्रिया है आपको उससे इम्यूनिटी मिल जाएगी, एग्जम्पशन मिल जाएगी, क्योंकि आप जो है बाई धर्म मुसलमान है।
हम्म
दूसरी बात राष्ट्रगान की आप बात करते हैं, जब सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दी उन्होंने कहा कि सिनेमा हॉल के अंदर अगर कोई डिसेबल है, कोई अपंग है, कोई अपाहिज है और वो सम्मान में नहीं खड़ा हो सकता तो उसको फोर्स नहीं किया जा सकता। उसका कॉन्टेक्स्ट जो था वो बिल्कुल अलग था। आपको राष्ट्रगान बजेगा, आपको नेशनल ऑनर एक्ट के अंदर आप बाउंड है उसके सम्मान में खड़ा होने के लिए।
हम्म
लेकिन मैं बात कर रहा हूं ये एक अलग तरीके का जो है ना इस्लाम है। ये इस्लाम, ये बात दिक्कत vande मातरम बोलने की नहीं है, दिक्कत और कुछ नहीं है, दिक्कत है ये उस मानसिकता की जो मानसिकता इन लोगों के दिमाग में घुसी हुई है कि हमने जो है इस देश पे 700 साल हमने राज किया, हमने इस देश को अपने हिसाब से चलाया, हमने इनसे जजिया लिया, हमने इनसे तीर्थ यात्रा महसूस लिया, तो आज इनके बने बनाए हुए संविधान को हम क्यों माने?
हम्म मैं इस मानसिकता पे जवाब लूंगी, मुझे पता है इस पर मौलाना साहब से लेकर के असीम वकार जवाब देना चाहते हैं, लेकिन उससे पहले लेकिन उससे पहले मैं Shubrastha के पास जाऊंगी, ठीक है? मैंने पॉइंट नोट कर लिया आपका Ajay Gautam, मैं इस पर जरूर आऊंगी, लेकिन उससे पहले Shubrastha मैं आपके पास आ रही हूं। क्या वन्दे मातरम् पर ऐतराज जताने वाले राष्ट्रगीत का अपमान कर रहे हैं?
जी
आपको क्या लगता है?
नेहा जी, बहुत सारी बातें डिस्कस हुई हैं अभी पैनल में, लेकिन मैं पूछना चाहती हूँ इन सभी आ, आ, उन सभी स्कॉलर्स से, इस्लामिक स्कॉलर हों या राजनेता हों जो अपने आप को मुसलमानों का प्रतिनिधित्व करने वाले मान रहे हैं, मैं पूछना चाहती हूँ कि अशफाकुल्लाह खान से ज़्यादा पेट्रियाटिक है क्या ये लोग, या ये लोग ए आर रहमान से ज़्यादा पेट्रियाटिक हैं?
हम्म
इन लोगों ने किस तरह से वन्दे मातरम जैसे नारे को भी, वन्दे मातरम जैसी तकबीर को भी इन लोगों ने इतना विषाक्त कर दिया है। शर्म आनी चाहिए देश का के हर एक नागरिक को शर्म आनी चाहिए कि हमने किस तरह के लोगों को संसद में भेजा है। मैं पूछना चाहती हूँ नेहा जी, क्या किसी मुसलमान के लिए देश, हमारा वतन, हमारा देश ही खुदा हो सकता है? और अगर हो सकता है और वो वन्दे मातरम कह रहा है तो उसको धता बताने वाले जो भी सांसद वहां पर गए समाजवादी पार्टी के, वो होते कौन हैं? उनको किसने दी इस्लाम धर्म की ठेकेदारी करने के लिए? मेरे यहाँ जो काम करने वाली महिला है वो मुसलमान है। उन्होंने आज स्पष्ट शब्दों में ये कहा है कि दीदी सबसे ज्यादा इन लोगों ने हमारे, हम मुसलमानों का बेड़ा गर्क करके छोड़ा है। मैं इस आपके चैनल के माध्यम से ये अपील करना चाहती हूँ नेहा जी कि इस तरह की बहस को आप लोग तूल भी मत दें, क्योंकि ये जो लोग हैं समाजवादी पार्टी के नेता हों या फिर एमआईएम के नेता हों, जो इस बात को का सिरे से आकर खंडन नहीं कह रहे, कह नहीं रहे कि हम अशफाकुल्लाह खान के आ, आ, की जात वाली पार्टी हैं, वो लोग, वो सारे मुसलमानों को आज मैं आह्वान करके कहना चाहती हूँ कि काम पर ध्यान दें। उनके अपने जो उन्होंने एक छोटा मोटा मुल्क बनाने की कोशिश की है हमारे देश के अंदर, जहां पे आज जहालत बहुत ज्यादा है, जहां पर बेसिक सुविधाओं के लिए हमारे मुसलमान भाई बहन तड़प रहे हैं, उन सुविधाओं को मुहैया कराएं, वही इस्लाम धर्म की सबसे बड़ी सेवा हो जाएगी। वन्दे मातरम पर ज्ञान ना बघारें, क्योंकि हमारे देश ने, चाहे वो अशफाकुल्लाह खान हो या वो आज ए आर रहमान हो, उनकी देशभक्ति भी देखी है और देश के प्रति उनका समर्पण भी देखा है।
नहीं, बात तो आप ठीक कह रही हैं, बात तो आप ठीक कह रही हैं Shubrastha, और मैं इसका जवाब ले लेती हूं।
मुझे ये जितने भी लोगों का नाम आपने लिया उनसे देशभक्ति सीखने की जरूरत नहीं है।
असीम वकार साहब, अशफाकुल्लाह खान से बड़े देशभक्त तो नहीं है ना आप या हम? असीम वकार, मेरा सवाल आपसे है जी, आवाज आ रही है आपको?
हेलो, आवाज़ चली गई। देखिए
वकार साहब बोल नहीं रहे हैं या मेरे पास आवाज नहीं पहुंच रही?
देखिए, हेलो हेलो
जी, आवाज आ रही है आपको?
हेलो,
मेरे ख्याल में उन तक हमारी आवाज नहीं पहुंच रही है। मौलाना साहब जी जी, आपकी आवाज हम तक आ रही है।
मेरी आवाज़, मेरी मेरी आवाज़ अगर आपको आ रही हो तो मैं बोलूं, आपकी आवाज़ मुझे सुनाई नहीं पड़ रही है।
असीम वकार साहब नहीं, पर फिर मेरा सवाल सुनना जरूरी है ना।
जी जी जी
जी, सुन पा रहे हैं आप मुझे असीम वकार साहब?
जी बोलिए।
जी, मैंने कहा जो बात Shubrastha ने कही, इसमें तो कोई दो राय नहीं है ना।
हाँ हाँ बोलिए बोलिए आप।
अशफाकुल्लाह खान से बड़े देशभक्त ना तो आप, ना कोई और, ना हम। और अशफाकुल्लाह खान वन्दे मातरम बोलते हुए देश के लिए बलिदान दे दिया उन्होंने।
नहीं देखिए, मेरे पास मेरे मेरे हम लोग देखिए, मेरे पास दो तीन बच्चे हिंदू काम करते हैं और वो बचपन से काम करते थे। दो तो ऐसे हैं जिनकी जवान होने के बाद शादियां भी उन्होंने हम लोग के सरपरस्ती में ही की हैं अपनी।
अरे वकार साहब, जो सवाल पूछा गया उसका जवाब दीजिए ना।
सुनिए, अब शुरुआस्ता Shubrastha को तो आपने टोका नहीं।
मैं पूछ रही हूँ, क्या आप अशफाकुल्लाह खान से ज्यादा बड़े देशभक्त हैं?
<laughs> अब Shubrastha को टोका नहीं आपने, आप मुझे टोक रहे हैं।
अब वो बच्चे मुझसे कहते हैं कि साहब बर्बाद कर दिया इन लोगों ने हम लोगों को, हिंदुओं को।
क्योंकि आप जवाब नहीं दे रहे सीधा सीधा।
अब इनसे सवाल पूछो, रोजगार की बात पूछो, इनसे सवाल पूछो, ये सवाल पूछो तो देशद्रोही साबित कर देते हैं।
नेता आप हैं वकार साहब, जवाब आपको देना होगा और सीधा सीधा जवाब देना होगा। मैं आज को, आज देश की जनता इस मूड में नहीं है कि आपके, नहीं, मैं जलेबी वाली बातों में विश्वास नहीं करती, आप जवाब दीजिए।
मैंने कहा ना कि वो कहते हैं बच्चे कि ये बर, कि इन लोगों ने बर्बाद कर दिया, ये ये झूठे ये झूठे देशभक्त हैं, इनसे सवाल पूछो, रोजगार मांगो तो ये देशद्रोही साबित कर देते हैं कि अगर हमारे खिलाफ हो तो देशद्रोही हो, अब इनके साथ हो देशभक्त हो।
आप अशफाकुल्ला खान से बड़े देशभक्त हैं वकार साहब, आप उनके द्वारा, उनके मुखारविंद से निकले वन्दे मातरम से ज्यादा देशभक्त हैं आप।
नहीं, मैं तो मैं तो जहां हूं मुझे वहीं रहने दीजिए। <laughs> मैं जहां हूं मुझे वहां रहने दीजिए, मैं जहां हूं मुझे वहां रहने दीजिए।
पूछ तो रही हूं आपसे।
मैं क्या हूं, मैं क्या हूं, मैं जानता हूं मैं क्या हूं, मैं जिस पार्टी में हूं मैं उस पार्टी में हूं, मेरी पार्टी क्या है मैं जानता हूं।
अरे मैं आपके बारे में नहीं पूछ रही वकार साहब, मैं पूछ रही हूं कि क्या अशफाकुल्ला खान ने वन्दे मातरम का नारा लगाकर आप मुसलमानों का सर नीचा कर दिया?
लेकिन सच्चाई यह है कि मैंने शुरू में यह बात कह दी थी। अब हमारे मजहब में, हमारे मजहब में, हमारे मजहब में बहुत सी चीजें, हमारे मजहब में बहुत सी चीजें खाने की हैं जो हलाल हैं,
नहीं, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट,
कह दीजिए ना कि आप अशफाकुल्ला खान को
और हिंदू भाई नहीं खाते
एक मिनट असीम वकार
मुसलमान नहीं मानते,
उन, नहीं हिंदू भाई नहीं
साहब, एक मिनट
कहिए
खाते वो, तो
Shubrastha,
अगर हिम्मत है तो।
अब हम जबरदस्ती खिलाएंगे उनको।
एक मिनट Shubrastha, एक मिनट Shubrastha, एक मिनट, एक मिनट Shubrastha, नहीं नहीं असीम
ये कौन सा, ये कौन सी आपने बात कर दी है?
नेहा जी आप मॉडरेट कीजिए और इनसे सीधा जवाब लीजिए, मैं इधर उधर की बात
वकार साहब एक मिनट, बड़ा सीधा सवाल पूछ रही हूं मैं आपसे, एक
नहीं, मैं पूछ रहा हूं
करने नहीं बैठी
मिनट,
आपसे,
हूं आज पैनल में।
एक मिनट Ajay Gautam जी, एक मिनट असीम वकार साहब, असीम वकार साहब, आप और मैं, आप और मैं इस वक्त चर्चा कर रहे हैं, सीधा सवाल मेरा आपसे, अशफाकुल्ला खान मुसलमान थे या नहीं आपके मुताबिक?
सुनिए सुनिए सुनिए। नहीं, बिल्कुल थे और अच्छे मुसलमान थे, उन्होंने शहादत दी इस मुल्क के लिए।
थे ना, अच्छे मुसलमान थे, शहादत दी, फांसी के फांसी के फंदे पर चढ़ते हुए अपनी जान न्योछावर करते वक्त जो आखिरी शब्द होते हैं असीम वकार साहब, वो बहुत अहम होते हैं किसी के लिए भी।
मैंने तो नहीं, मैंने तो शुरू में आपसे देखिए, सुनिए सुनिए जी, हाँ बिल्कुल, हाँ नहीं नहीं,
वो आखिरी शब्द थे वन्दे मातरम। क्या vande mataram बोलकर अशफाकुल्ला खान गैर इस्लामी हो गए, कम देशभक्त हो गए?
तो, तो हम वो लोग कहां मना कर रहे हैं? नहीं, मैंने कहां मना किया? नहीं, मैंने कहां मना किया? मैं कह रहा हूं जिसका दिल चाहे कहे, लेकिन जिसका दिल चाहे ना कहे। मैं तो नहीं कह रहा हूं।
मौलाना साहब, आपको लगता है वो मानने वाले थे या नहीं थे इस्लाम के?
बहुत से बहुत से लोग हैं जो दुबई वगैरह में, सुनिए सुनिए मोहतरमा, नहीं मैडम, नहीं Neha Pant जी, Neha Pant जी, ऐसा नहीं होता कि आप टीचर बन गई हो, यहाँ बैठ गई, आप बात नहीं करने दे रही है।
आपको हर सवाल में लगता है ना कि आप पूछ लिया।
दुबई में बहुत से लोग रहते हैं जो हिंदुस्तान के रहने वाले हिंदू भाई हैं, और बहुत से लोग ऐसे हैं जो वहां वो
नेहा जी, नेहा जी,
अरे
वाला खाना
ये
सर, आप कहां दुबई
खाते हैं जो आपके नहीं है,
नेहा जी वकार साहब अब इस
और कहां कहां घुमा रहे हैं?
जो आप वो लोग खाना खाते हैं जो आपके
डिबेट को आपके साथ
आपको
मजहब में नहीं है,
लेकर पर्सनल बनाने की कोशिश करेंगे,
भारत मां के सपूत अशफाकुल्ला
तो क्या आप उनको धर्म से
लेकिन मैं एक
खान पर
निकाल देंगे अपने?
अंतिम बात कहना
क्या बात
बात करने में क्या दिक्कत
चाहती हूँ।
करते हैं आप,
है असीम वकार साहब? इसीलिए दिक्कत है ना, क्योंकि जो उनका कद है और जो वो देशभक्त थे और जो उनके मुखार बिंदु से vande mataram निकला है उसको आप मैच नहीं कर सकते।
क्या बात करते हैं आप लोग?
अब आप क्या बोलेंगे, आप कैसे बोल पाएंगे?
ये देखो चला गया आवाज,
ये दिक्कत है। मौलाना साहब एक मिनट, एक मिनट, नहीं मैं मौलाना साहब से भी पूछ लूं ना।
आवाज चली गई, आ रही है?
मोहम्मद अली जिन्ना ने नहीं बोला वन्दे मातरम, इसलिए ये नहीं बोलेंगे वन्दे मातरम। मेन जो रूट है, जो कॉज रूट है वो ये है। अगर मोहम्मद अली जिन्ना ने बोल दिया होता वन्दे मातरम, ये भी कह रहे होते वन्दे मातरम वन्दे मातरम वन्दे मातरम।
फोन ऑफ हो गया,
मौलाना साहब जवाब दीजिए।
दोबारा लगवाइए, दोबारा लगवाइए।
क्या जो सवाल तो हुआ ही नहीं मुझसे, सवाल कीजिए ना पहले।
आपको, आप इस डिबेट में हैं या इस डिबेट से बाहर हैं मौलाना साहब?
नहीं, मुझे आपने सवाल ही नहीं किया अभी।
बड़े पढ़े लिखे इंसान हैं आप, आपको मालूम है डिबेट की धारा कहाँ जा रही है।
सवाल मुझे सवाल
मैं फिर भी
नेहा जी, मैं एक
कीजिए ना।
पूछ लेती हूँ,
और फैक्ट
अरे
अशफाकुल्ला खान देशभक्त थे या नहीं थे, आपके मुताबिक बता दीजिए मौलाना
रखना चाहती हूँ।
आसिम वकार के जवाब से आप मुतमईन हैं कि नहीं, पहले तो ये बताइए।
साहब। नहीं नहीं, एक मिनट मौलाना साहब, देखिए यहाँ सवाल मैं पूछूंगी, अगर आपको रोल रिवर्सल करना है
नहीं, मुझे जवाब दीजिए ना, आसिम वकार के जवाब से मुतमईन है कि नहीं?
अपेक्षाओं पे जुल्म करना है,
तो आप अपना प्रोग्राम बनाइए, हमें बुलाइए, हम जवाब देंगे।
नहीं नहीं नहीं, आप उनको, आप सुनिए सुनिए सुनिए,
इस प्रोग्राम का नाम है Hum Toh Poochenge. एंकर Neha Pant है, Neha Pant को हक है सवाल पूछने का, आपको हक है जवाब देने का।
आप अशफाकुल्ला खान को, आप अशफाकुल,
अशफाकुल्ला देशभक्त थे या नहीं थे बता दीजिए।
आप क्या मानते हैं उनको?
आपसे सवाल है, आपसे सवाल है मौलाना साहब, आप जवाब देने आए हैं।
नहीं, आप बताइए ना, आप बताइए ना पहले, आप क्या मानते हैं उनको?
नेहा जी, मैं एक और तथ्य देना चाहती हूँ।
कौन आदमी पैनल में बैठा हुआ जिसने देशभक्त ना कहा अशफाकुल्ला को? ये तो सवाल ही नहीं बनता।
हम्म,
मानते हैं ना।
देश का बच्चा बच्चा जानता है कि अशफाकुल्ला देशभक्त है,
बहुत बढ़िया,
शुक्रिया शुक्रिया।
ये तो सवाल ही नहीं बनता,
ठीक है।
तो वन्दे मातरम कहते हुए गुजर गए तो नहीं, वन्दे मातरम कहते हुए गुजर गए तो आप उनको इस्लामिक मान रहे हैं ना?
ये सवाल ही नहीं बनता। सवाल तो कीजिए ना, जवाब तो जब तो देंगे। नहीं, सवाल सवाल कीजिए ना, सवाल का जवाब जब तो देंगे।
उनका वन्दे मातरम इस्लामिक है कि नहीं?
मौलाना साहब को सवाल नहीं समझ आ रहा है, मौलाना साहब को सवाल इसीलिए नहीं समझ आ रहा है क्योंकि वो वक्त लेकर के जवाब बुनने की
नहीं, सवाल ही, ये सवाल ही नहीं है ना। मतलब अशफाकुल्ला खान जैसे आदमी का
नेहा जी,
कोशिश कर रहे हैं।
अगर सवाल आप मुझसे
मैं मौलाना साहब मैं
ठीक है मौलाना साहब, मैंने दिया
पूछेंगे कि वो देशभक्त
मौलाना साहब
आपको
है कि नहीं,
की
जवाब,
ये कोई सवाल हुआ?
चिंता और बढ़ा देती हूँ, एक और तथ्य रखना चाहती हूँ।
मैंने दिया आपको वक्त, आप ब्रेक में सोचिए, गहन चिंतन कीजिए कि आप कैसे इस सवाल के जवाब से बचेंगे।
नहीं, वो सब उठ के चले जाएंगे, जरा बेचारे आराम से बैठे रहे, जाइएगा नहीं।
Hum Toh Poochenge में हम लगातार बने हुए हैं आज की इस चर्चा पर। वन्दे मातरम् सिर्फ वन्दे मातरम् नहीं, ये देश का राष्ट्रगीत है। वो राष्ट्रगीत जिस पर देश के स्वतंत्रता सेनानियों ने, हमारे पूर्वजों ने धर्म जाति ना देखते हुए मोहर लगाई। आज वन्दे मातरम् कहना क्या इस देश में अपराध हो गया है, क्या गैर इस्लामी है? रशीदी साहब, मैं चर्चा एक बार फिर आप ही के माध्यम से आगे बढ़ाना चाहूंगी और जो ब्रेक पर जाने से पहले सवाल था वही सवाल, क्योंकि उसका जवाब मैं ढूंढ रही हूं। सुखदेव, राजगुरु, भगत सिंह, रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खान, ये सभी भारत माता के सपूत वन्दे मातरम् कहते हुए फांसी के फंदे पर चढ़ गए, देश के लिए अपनी जान न्योछावर कर दी, हमें स्वतंत्रता दिलाई। क्या वन्दे मातरम् कहकर अशफाकुल्ला खान, जो देश के लिए अपनी जान दी जिन्होंने, क्या वो सुखदेव, राजगुरु, भगत सिंह से कम राष्ट्रभक्त हो गए वन्दे मातरम् कहकर, या वन्दे मातरम् कहकर वो काफिर हो गए?
अगर मुझे अगर मुझे बिना टोके दो मिनट आप दें तो मैं इसका जवाब देता हूँ, टोकिएगा मत प्लीज़। देखिए, इस्लाम में शराब पीना नाजायज़ है, हराम है बिल्कुल। लेकिन अगर आदमी की जान जा रही हो और पीने के अलावा उसके पास शराब के अलावा कोई चीज़ ना हो तो इस्लाम ये कहता है कि शराब पीकर अपनी जान बचा लो, क्योंकि जान उस गुनाह से ज़्यादा कीमती है।
क्या कहूं मैं, क्या कहूं मैं मौलाना साहब, कम से कम तुलना तो ढंग की कीजिए मौलाना साहब, तुलना तो ढंग की कीजिए सर, तुलना तो ढंग की कीजिए, मतलब की बात नहीं है, हम राष्ट्रगीत की बात कर रहे हैं, आप गाएं ना गाएं कोई फर्क नहीं पड़ता, आप गाएं ना गाएं नहीं फर्क पड़ता, पर कम से कम तुलना तो ठीक से कीजिए।
तो अशफाकुल्ला खान ने, सुन लीजिए, फिर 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 आप बोल रहे हैं, फिर आप बोल रहे हैं, फिर आप बोल रहे हैं, सुन लीजिए, नहीं बोलिए मत, आपके मतलब का जवाब नहीं दूंगा मैं, आपके मतलब का जवाब नहीं दूंगा। ढंग ढंग आप मत माने ढंग का उसे, चलिए छोड़िए,
आप मौलाना लगाते हैं अपने नाम के आगे, आप मौलाना है ना, आप तो ज्यादा पढ़े लिखे हैं, मतलब की बात नहीं है इसमें, जो दसवीं भी पास ना हो ना उसको भी समझ आता है कि आप क्या कर रहे हैं।
आपके मतलब का जवाब नहीं दूंगा, आपके मतलब, आपके मतलब का जवाब नहीं दूंगा, आपसे सर्टिफिकेट की जरूरत भी नहीं मुझे, मैं आपसे सर्टिफिकेट भी नहीं ले रहा हूं, मैं आपसे सर्टिफिकेट भी नहीं ले रहा हूं, ना आपके सर्टिफिकेट से मौलाना बनूंगा मैं, नहीं
साजिद रशीदी साहब, हम राष्ट्रगान की, राष्ट्रगीत की बात कर रहे हैं, मौलाना साहब राष्ट्रगीत की बात कर रहे हैं,
इसे कहते हैं डिसग्रेसफुल,
नहीं बिल्कुल नहीं।
कम से कम तुलना तो ठीक कीजिए,
डिस्गस्टिंग,
खराब से तुलना कोई खराब इस्लाम का को
तुलना तो ठीक कीजिए।
डिसग्रेसफुल,
अशफाक उल्लाह खान की बात हो रही है,
क्योंकि क्योंकि आज आपके
डिस्गस्टिंग।
देशभक्ति की बात कर रहे हैं हम,
मतलब का जवाब नहीं मिल रहा है आपको,
शराब से तुलना इससे
राष्ट्र राष्ट्रगीत की बात कर रहे हैं,
आपके मतलब का जवाब नहीं मिल रहा है, तो आप जो है बिला वजह के ताने मेरे ऊपर मार रही
ज्यादा खराब क्या बात कह सकते थे भाई?
बिना वजह।
हैं।
अरे कोई ढंग की तुलना लेकर आते मौलाना साहब, कोई ढंग की तुलना ले आते आप सर।
<laughs> आपके मतलब का जवाब नहीं है ना। अगर मैं अड़ूं, Prem Shukla से लड़ूं, पंडित Ajay Gautam से लड़ूं, तो आपके मतलब का बात हो गया, तो आपकी डिबेट सफल हो जाएगी, वो
ब्रेक में इतना वक्त दिया था आपको, कमाल है। मतलब मैं हैरान हूं मौलाना साहब, मैं हैरान हूं, मैं हैरान हूं
अरे
मैं करना नहीं चाहता।
कि आप कहां से लेकर आए हैं ये उदाहरण भी।
सत्य का मार्ग स्वीकारो।
बताइए आप क्या तुलना कर रहे हैं आप, कमाल है, क्या तुलना कर रहे हैं।
नहीं नहीं नहीं, अरे ना माने आप, मैं कह रहा हूं आपको मानिए।
Ajay Gautam, क्या पूछा मैंने?
मैं ऐसे ही जैसे वन्दे मातरम को
देखिए देखिए
अशफाक उल्लाह खान vande
मानने पर फोर्स नहीं किया जा सकता, ऐसे ही
तेईस मई के बाद निश्चित
मातरम कहकर कब
मेरी बात माने मैं फोर्स नहीं कर
तौर पर मानसिक
राष्ट्रभक्त हो गए?
रहा हूं आप पर, मत मानिए,
मुझे क्या बता रहे हैं मौलाना
दुष्परिणाम है।
देखिए, मौलाना साहब ने
साहब, क्या बता रहे हैं मुझे?
मत मानिए।
मौलाना साहब ने जो कहा ये अपमानजनक है, डिसग्रेसफुल है, डिस्गस्टिंग है। एक अशफा जो एक हमारे यहाँ जिन्होंने अपनी जान दे दी उनकी तुलना शराब से करना, राष्ट्रगीत की तुलना शराब से करना, किसी इंसान ने अपनी शहादत दे दी देश की आजादी के लिए, सुप्रीम सैक्रिफाइस किया, vande मातरम बोलते हुए वह फांसी के उस पर लटक गया, उसकी तुलना ये कह रहे कि भाई शराब पी, पीने से जान बचती है तो बच जानी चाहिए।
अपनी अपनी सोच है, हर आदमी की अपनी सोच है, कुछ भी सोच ले कोई।
देखिए ये मैं मानसिक दिवालियापन मानता हूं कि किस तरीके से कहां जो दो सुप्रीम चीजें हैं, कहां राष्ट्र के सम्मान और उनके गौरव से जुड़ा हुआ गीत है, कहां राष्ट्र के प्रति दिया हुआ बलिदान है, और उसकी तुलना एक इमाम साहब बैठ के शराब पीने से कर रहे हैं। इससे ज्यादा निंदनीय, इससे ज्यादा गिरी हुई, इससे ज्यादा शर्मनाक बात इस मीडिया में कभी नहीं हो सकती। मैं फिर कहूंगा इन्हें अपने अल्फाज वापस लेने चाहिए। आप vande मातरम बोलिए मत बोलिए, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। राष्ट्रगान गाइए मत गाइए, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। ये आपके और आपके खुदा के बीच का एग्रीमेंट है कि जिस राष्ट्र में आप रहते हैं, जिस राष्ट्र ने आपको सब कुछ दिया है, पहचान दी है, सब कुछ दिया है, गौरव दिया है, जिस राष्ट्र पर, जिसकी जमीन पर रह के दिन में पांच बार आप अपने खुदा को याद करते हैं, जिस जमीन पर पांच बार अपना माथा रगड़ के अपने ईमान को पक्का करते हैं, अगर आप उसका अपमान कर सकते हैं तो आप समझ लीजिए आप खुदा की इबादत नहीं कर सकते।
मैं असीम वकार साहब से भी पूछ लेती हूँ।
बहुत अच्छा बोले हैं,
असीम वकार साहब, मौलाना साहब जिस अपनी बात पर ताली बजा रहे हैं, आप उनके कंपैरिजन से उनकी तुलना को आप कैसे देख रहे हैं असीम वकार साहब?
बहुत अच्छा बोले हैं, वेरी गुड।
देखिए, अब क्या बोलूं इनके ऐसों पर, क्या बोलूं मैं। अशफाकुल्लाह खां शहादत दे रहे थे, जान बचा नहीं रहे थे वन्दे मातरम कहकर। अब कौन सा मिसाल कहाँ जाके दे रहे हैं? मैं Ajay Gautam जी से पूछ रहा हूँ, देखिए इस तरह के लोग जो हैं ये गलत गलत बातें करते हैं, इनके चक्कर में मत पड़िए। Ajay Gautam जी ने भी एक बात कह दी, अशफाकुल्लाह खां साहब ने वन्दे मातरम कहा, बहुत अच्छी बात है, मैं तो कब मना कर रहा हूँ। अब जगन मोहन रेड्डी ने, जगन मोहन रेड्डी ने मुख्यमंत्री बनने के बाद नमाज पढ़ी, बाजमात नमाज पढ़ी, सबके सामने पढ़ी, तो क्या वो अपने मजहब पे नहीं रहे? क्या वो धर्म से आप उनको बाहर कर देंगे? क्या उनको हिंदुज्म से निकाल देंगे आप? सर उनकी उनकी अपनी आइडियोलॉजी है। मुसलमान कभी नहीं कह रहे कि उन्होंने हमारे साथ नमाज पढ़ ली तो वो मुसलमान हो गए।
हिंदुइज्म कोई निकालता नहीं जी, ये तो निकालने निकालने की प्रक्रिया आपके यहाँ है।
और मैं समझता हूं कोई हिंदू भी नहीं कह रहा है, कोई हिंदू भी ये बात नहीं कह रहा है कि जगन मोहन रेड्डी ने नमाज पढ़ ली तो वो हिंदुज्म से बाहर हो गए, मुसलमान हो गए।
भैया जगन मोहन जी के संप्रदाय के बारे में कृपया अपना अपनी जानकारी सुधार लें।
ये एक तरह से देखा जाए आपसी मोहब्बत है, भाईचारा है, इसको रहने दीजिए।
नहीं, आदरणीय आदरणीय ज्ञान पुरुष ज्ञान पुरुष लखनऊ निवासी एमआईएम के प्रवक्ता महोदय, कृपया जगनमोहन रेड्डी जी के संप्रदाय को ठीक कृपया पढ़ लीजिए कौन है वो।
आप जैसे लोग खत्म नहीं कर पाएंगे सर, आप मजहब नहीं खत्म कर सकते, आप भाईचारा मोहब्बत खत्म नहीं कर सकते। नहीं, मुझे ज्ञान मत दीजिए, आप आइएगा तो मैं आपको क्लास दे दूंगा फ्री में, आप मुझसे ज्ञान ले लीजिए। मैंने कहा ना, अभी आप मुझे आप मुझे अशफाकुल्लाह खान का मिसाल दे रहे
नहीं, लेकिन एक बात मुझे बताइए Prem Shukla जी,
जी
थे, मैंने आपके सामने जीती जागती
जब बर्क साहब शपथ
देखिए, एक
मिसाल रख
ले रहे थे या जब
एक चीज देखिए, नहीं,
दी जगन मोहन रेड्डी की,
asaduddin ओवैसी शपथ ले रहे थे,
नहीं, जी
जगन मोहन रेड्डी की जीती जागती मिसाल रख दी।
उस दौरान जय श्री राम के नारे और इस तरह के जो नारे हैं, क्या ये सवाल नहीं पूछा जाएगा कि ये उकसाना नहीं है क्या?
भारत कैसे उकसाना है?
संसद के भीतर इस तरह के जो नारे लग रहे हैं, क्या ये
अरे आप जिस संविधान नहीं
देखिए हुआ ये,
उकसाना नहीं है?
नहीं संविधान का प्रथम पृष्ठ जिस व्यक्तित्व को समर्पित,
देखिए हुआ ये, देखिए
हम्म।
जिस भारत की भावभूमि में, भौगोलिक भूमि में, राजनीतिक भूमि में महात्मा गांधी रामराज्य संस्थापित करने की संकल्पना देकर स्वदेश का आंदोलन चलाते, स्वतंत्रता लाते हैं, वहां राम का नाम लेना असंवैधानिक हो गया, अपराध हो गया, उकसाना हो गया।
देखिए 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 हुआ ये, भारतीय जनता पार्टी ने भारतीय जनता पार्टी ने असद ओवैसी साहब के बारे में आकलन गलत कर लिया।
भारत माता की जैसे ये क्यों उकसते भाई?
अरे आप जैसे सर पूरा घंटा
ये पाकिस्तान की फौज है क्या? कौन है ये? क्यों उकस रहे हैं? vande मातरम पर क्यों उकस रहे हैं?
घंटा के दो घंटे गुजार लीजिए डिबेट में, कौन एतराज कर रहा है आपसे?
उकस कैसे सकते हैं ये?
किसने एतराज किया?
कौन उकस सकता है? क्यों उकसेंगे भाई?
किसने, कौन एतराज कर रहा है आपसे?
वो कह रहे हैं हम नहीं ऐतराज कर रहे, पर हम भी अल्लाह अकबर बोलेंगे, जय श्री
आप और जोर से लगाइए, खड़े
तो
राम आप बोलेंगे, वो अल्लाह अकबर बोलेंगे।
होइए, यहां भी लगाइए नारा।
बोलिए अल्लाह अकबर तो आप बोलते ही रहे ना,
मैं कब मना कर रहा हूं आपसे लगाने के लिए?
नेहा जी, नेहा जी,
अल्लाह अकबर तो आप पांच समय जो है सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है कि आप माइक लगाकर धर्मस्थल से प्रचार ना करें बिना परमिशन के। आप पांच वक्त बोल रहे हैं जनाब, और हम उसको अभी भी पूरी सहिष्णुता के साथ अल्लाह का नाम है, खुदा का नाम है, ईश्वर का नाम है, प्रभु राम का नाम है, परमेश्वर का नाम है, तो हम स्वीकार रहे हैं। आप आतताई बने पड़े, जगनमोहन रेड्डी नमाज पढ़ लें, बड़ी अच्छी बात है।
हम्म
आपसे मना कौन कर रहा है? मत बोलिए, आप बोलिए, खूब बोलिए,
ये vande matram बोल देंगे इस्लाम से खारिज हो जाएंगे, इतना कमजोर क्यों है जी?
हम्म
खूब बोलिए, यहां भी बोलिए खड़े होकर और चिल्लाइए सर, खूब
जगनमोहन रेड्डी का जब उदाहरण देते हैं कि वो गए और उन्होंने नमाज अता कर दी, उनका
हम्म
बोलिए, खूब नारा लगाइए, मैं मना नहीं कर
सेकुलरिज्म कह रहे हैं ना, ये यही
हाँ
रहा हूं।
कह रहे हैं ना, उनकी सांप्रदायिकता नहीं है ना,
हाँ
नहीं नहीं नहीं,
हम्म
वो उनका सेकुलरिज्म है।
मैं, मैं मना नहीं कर रहा हूं, कोई मुसलमान मना मना नहीं कर रहा है,
और ये vande matram कहते हैं कि मुसलमान नहीं रहेंगे,
हाँ
कोई मुसलमान एतराज नहीं करता, खड़े
तो सांप्रदायिक कौन है?
नहीं नहीं नहीं, असीम वकार साहब वो कह रहे
होइए बोलिए।
कौन सांप्रदायिक है?
हैं कि अल्लाह अकबर बोलिए, बोलना है तो आपको, लेकिन vande मातरम कहने में दिक्कत क्या हो रही है?
ये तो राष्ट्र, ये तो राष्ट्रगीत है ना,
नहीं
मोहम्मद अली जिन्ना ने नहीं बोला ना।
ये तो देश को आगे रखना है ना, ये तो अशफाक उल्लाह ने भी किया ना, हमारे
नेहा जी, दिक्कत यहाँ नहीं है।
नहीं, हम तो राष्ट्र, हम तो राष्ट्रीय गान कहेंगे,
पूर्वजों ने भी किया।
मोह मोहम्मद अली जिन्ना ने नहीं बोला था, उसे उसे
हम तो राष्ट्रगान गाएंगे, हम राष्ट्रगान
राष्ट्रगीत क्यों नहीं गाएंगे?
वन्दे मातरम् से विरोध था, इसलिए जितने भी उसके फॉलोअर हैं वो नहीं बोलते हैं।
गाएंगे। आपको एतराज है मेरे ऊपर? हम राष्ट्रगान गाएंगे।
ये तो सब, ये तो स्पष्ट
अच्छा
अब आप में से कितने लोगों को मेरे राष्ट्रगान गाने पे एतराज
बात है।
नहीं भाई, अशफाक इनका आदर्श नहीं
है?
नहीं नहीं, दूसरी
है,
जिसको एतराज है वो
बात
ओसामा बिन
हाथ उठाए।
दूसरी बात ये समझिए, जय श्री राम,
लादेन इनका जो है आदर्श है, उस
राष्ट्रगान पर जिसको
जय श्री राम
विचारधारा डॉक्टर जाकिर
एतराज है वो हाथ उठाए।
कहना धार्मिक नारा नहीं है।
नाइक इसका आदर्श है।
हमारे यहाँ जब भी इस सौ करोड़ हिंदू, एक एक हिंदू दूसरे हिंदू से मिलता है तो राम राम कह के बात करता है, वो धार्मिक नारा नहीं है, वो एक सामाजिक संबोधन है।
नेहा जी,
एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से मिलते हैं, सामान्यतः हमारे यहाँ राम राम कहता है, राम राम और कहते हैं, तो उसका धर्म से लेना नहीं है।
अरे अजीज मियां पाकिस्तान में गाते थे, मैं क्या जानू राम तेरा गोरख धंधा, पाकिस्तान में बैन नहीं लगा, आप हिंदुस्तान में लगा रहे हो राम पर बैन, कहाँ खड़े हो जी?
लेकिन अल्लाह अकबर की बात संसद के पटल पर शपथ लेते हुए कह दे कह देना स्पष्ट रूप से बताता है कि जिस व्यक्ति ने शपथ ली वो जिहादी मानसिकता का है।
कौन लगा रहा है, कौन लगा रहा है बैन? आपकी घंटी बजा रहे हैं हम लोग। मैं तो बोल ही नहीं रहा हूं, कोई बैन नहीं लगा रहा है, कोई बैन नहीं लगा रहा है। आप खुद ही बिला फायदे में उकसा रहे हैं कि
आप लगा भी नहीं सकते, कहां से लगाएंगे
ओ
बोलो बैन लगाओ, कोई नहीं लगा रहा बैन,
आप? कहां से लगाएंगे बैन?
देखो वो बैन वाला, देखिए वो
कोई नहीं लगा रहा बैन। आप लगवाने की
आप बैन कहां से लगाएंगे?
वकार साहब, वो बैन लगाने वाला टाइम तो चला गया और 20-30 साल तक मुझे लगता
कोशिश कर रहे हैं लेकिन लगा कोई नहीं रहा है। नहीं, आपको लगा, आप लगाइए, खूब लगाइए, मैं
ये मुगलिया सल्तनत
आएगा भी नहीं, इतने
मना ही नहीं
है क्या?
उसके बाद
करता, कोई मना नहीं
ठीक है,
आप रहोगे नहीं,
करता,
निजामशाही है क्या?
एक मिनट, एक
कोई
तो इसलिए इस
मिनट,
मुसलमान मना
लोकतंत्र है जी?
बात को तो छोड़ दीजिए।
नहीं करता सर, कोई मुसलमान मना नहीं करता, आप लगाइए नारा, कोई मुसलमान नहीं मना कर रहा है।
ठीक है। मैं जरा ना, मैं जरा हिंदू मुस्लिम, ये जो हिंदू मुस्लिम हो रहा है हमारे राष्ट्र, हमारे राष्ट्रगीत पे जो हिंदू
नहीं, ये तो
नहीं,
मुस्लिम हो रहा है,
मैंडेटरी है,
हिंदू मुस्लिम किए पड़े हैं,
मैं इससे आगे बढ़ रही हूं, मैं इससे आगे बढ़ रही हूं।
ये तो ये तो मैंडेटरी है
एक मिनट असीम वकार, मैं इसके बाद Shubrastha आपके पास आऊंगी, माफ कीजिएगा मुझे थोड़ा वक्त और चाहिए। असीम वकार साहब मुझे एक बात बताइए, गांधी जी, नेहरू, अबुल कलाम आजाद, सुभाष चंद्र बोस, इनमें से कोई भी आपको सांप्रदायिक लगता है क्या?
नहीं, मुझे तो आप भी नहीं लगती हैं,
ठीक है, बढ़िया बात। अब उन्नीस सौ सैंतीस को याद कीजिए वकार साहब, सुनिए, उन्नीस सौ सैंतीस में आप कह रहे हैं ना इनमें से कोई सांप्रदायिक नहीं है, यानी आप भी मानते हैं महापुरुष हैं, जैसे कि पूरा देश मानता है और उसी तरह से इनका आदर करता है।
मुझे तो ये बैठे हुए Ajay Gautam जी ये भी नहीं लगते हैं। जी जी जी
उन्नीस सौ सैंतीस में इन्हीं महापुरुषों ने vande मातरम पर जो समिति बनी थी उसमें इस बात को माना था कि इस राष्ट्रगीत के जो पहले दो अंतरे हैं vande मातरम के, वो सबके गाने लायक हैं, वो किसी के धर्म के बीच में नहीं आ रहे हैं।
जी जी
इस बात को माना गया था इन महापुरुषों द्वारा जो समिति बनी थी। तो आप मुझे बताइए, इन महापुरुषों ने जो फैसला किया पूरे देश के हित में, आज वो फैसला असीम वकार को कबूल क्यों नहीं है?
नहीं, मैं क्यों कबूल करूं, मैं आपसे पूछ रहा हूं। बहुत सी चीजें मुझे कबूल है, आप कबूल करेंगी?
भाई। सुजलाम सुफलाम
ठीक है,
बोलिए
मलेज शीतलाम वातरम वन्दे मातरम् कहने में क्यों आपत्ति है भाई?
मतलब मतलब गांधी जी सांप्रदायिक थे ना, वो आपके हितों का ध्यान नहीं रख पाए।
भाई, मुझे बहुत सी चीजें कबूल है, मैं भी महापुरुष
समझ ही
सुभाष चंद्र बोस,
हूं।
नहीं, समझ से पड़े, समझ से परे।
सुभाष चंद्र बोस सांप्रदायिक थे, वो आपके हितों का ध्यान नहीं रख पाए। आप यही कह रहे हैं ना भाई, मैं क्यों मानूं, मेरे हितों का ध्यान नहीं रख रहे हैं।
सिर्फ जिन्ना इनके हितों ख्याल रखे।
मैंने इसीलिए आपसे पूछा, हमारे लिए वो महापुरुष हैं, आपके लिए आपके हितों का ध्यान नहीं रख पाए।
नहीं, मैं आपके हित को नुकसान ही नहीं पहुंचा रहा हूं।
Shubrastha, Shubrastha आपसे भी वही सवाल, गांधी, नेहरू, अबुल कलाम आजाद, सुभाष चंद्र बोस, इन्होंने इन्होंने vande मातरम के पहले दो पैराग्राफ जो है, पहले दो अंतरे, उनको पूरे देश के लिए एक माना, सही माना और राष्ट्रगीत का दर्जा मिला।
नहीं, मैं आपके हित को नहीं, मैं आपके हित को नुकसान नहीं पहुंचा रहा हूं, और मैं उम्मीद आपसे यही करूंगा कि आप भी किसी के हित को नुकसान ना पहुंचाएं।
असीम वकार कह रहे हैं मैं क्यों मानूं, मुझे क्या जरूरत है? तो क्या ये महापुरुष सांप्रदायिक थे? क्या ये वो नहीं देख पाए जो असीम वकार वहां बैठकर देख रहे हैं?
नेहा जी, मैं बस इतना ही कहकर ये ये जो भी दर्शक हैं वो निर्णय लें कि जो लोग इस संविधान को बचाने की बात करते हैं, जो लोग ये कहते हैं कि देश का संविधान खतरे में आ गया है, ये वही लोग हैं जो आज संविधान के निर्माताओं पे, हमारे अपने देशभक्तों पे इस तरह की, इस तरह का सवाल उठा रहे हैं। तो ये उनको डिसाइड करना है कि वो किस तरह के राजनेताओं को आगे ले जाना चाहते हैं। एक दो चीजें मैं कहना चाहती हूँ नेहा जी, जय श्री राम पर भी बहुत ज़्यादा डिबेट चल रही है आजकल। मैं सुबह से देख रही हूँ कि कुछ मीडिया हाउसेज ने एक तरह से इसको एक कैंपेन बना लिया है कि ओवैसी साहब के आने के पहले जय श्री राम के नारे लगे। ये बात बिल्कुल गलत है। जो बात स्पष्ट है वो ये है कि भारत माता की जय के नारे लगाए गए। लेकिन अगर हम एक मिनट के लिए मान भी लें कि जय श्री राम के नारे लगाए गए, तो नेहा जी आप बताइए कि भीम कि भीमराव भीमराव अंबेडकर जी द्वारा भीमराव अंबेडकर जी द्वारा जो हमारा जो रचा हुआ संविधान है उसके आ, उसका जो थर्ड खंड है फंडामेंटल राइट्स वाला, वहां पर श्री राम की तस्वीर है।
नहीं लगे हैं, जय श्री राम के नारे लगे हैं Shubrastha, वो उस क्लिप में मौजूद है, वो मौजूद है। भारत माता की जय और जय श्री राम दोनों। हम्म
जय श्री राम बोलना संविधान सम्मत है और वो भीमराव अंबेडकर का संविधान सम्मत है। उसके अलावा directive principle of state policy पे आप चलिए, वहां पर भी आपको महाभारत का एक एक चित्र वहां पर दिखता है। तो ये कौन लोग हैं जो आज इन सबको कम्युनल एंगल देने की कोशिश कर रहे हैं? छांटना होगा नेहा जी, ये बात छोटी सी नहीं है। जब 1931 में लाहौर में जो पत्र छपता है, जो आ, समाचार पत्र छपता है, उसका नाम क्या होता है? उसको कहा जाता है द डेली वन्दे मातरम्। आज तो ये लोग ऐसे भी हैं कि वो पाकिस्तान को भी कह सकते हैं कि वो हराम है, वो ये भी कह सकते हैं कि वो भी देश जो है वो गैर इस्लामिक है। मतलब वो देश जो भारत से अलग ही इस बेसिस पर हुआ कि उनको वहां पर अलग अपनी दुनिया बसानी थी मुसलमानों की, वो देश तक जब vande मातरम को स्वीकार कर रहा है तो हमारे देश में बैठे वो कौन गद्दार हैं जो अशफाकुल्लाह खान की वतन परस्ती को आज चैलेंज कर रहे हैं?
हम्म
और अगर चैलेंज नहीं कर रहे हैं तो वो कहते क्यों नहीं कि vande matram हमारा भी नारा है, क्योंकि हमारे वतन परस्तों ने उस नारे के साथ अपनी शहादत दी।
असीम वकार जवाब दीजिए। असीम वकार, असीम वकार
जी,
रिस्पॉन्ड कीजिए, जो बात Shubrastha कह रही है रिस्पॉन्ड कीजिए।
फिर मैंने आपसे कह दिया, नहीं नहीं फिर नहीं नहीं फिर मैंने आपसे कह दिया कि क्या रिस्पॉन्ड करूं इनके पास, इनकी कौन सी आइडियोलॉजी है, इनकी कौन सी आइडियोलॉजी है, इनको क्या रिस्पॉन्ड करूं, क्या रिस्पॉन्ड करूं इनको?
वकार जी को आवाज फिर नहीं जा रही होगी वहां पे। अरे मैं तथ्य बता रही हूं साहब, मैं इतिहास से तथ्य बता रही हूं, इसमें आइडियोलॉजी नहीं है भाई साहब।
कोई इनकी सोच है किस स्टैंडर्ड की? <laughs> क्या इनकी आइडियोलॉजी है, इन्हें क्या रिस्पॉन्ड करूं?
ये ये लिखित प्रमाण है। ये भीम, आप जय, आपके नेता जय भीम कहते हैं ना, मैं उन्हीं बाबा साहेब के संविधान की बात कर रही हूं।
यस, बिल्कुल कह रहे हैं।
क्या वो आइडियोलॉजी नहीं हो सकती है मेरी? क्या जय भीम की आइडियोलॉजी नहीं है मेरी?
बाबा साहब ने, बाबा साहब ने संविधान में, बाबा साहब ने संविधान में कहीं नहीं लिखा है कि ये कहना जरूरी है।
बाबा साहब ने जो कहा था ना उसकी चर्चा ना करें तो ज्यादा बेहतर होगा। आप लोगों का जो विषाक्त, नहीं नहीं, आप लोगों के जो मन में विष भरा है ना, उसके लिए बाबा साहब ने जो किताब लिखी थी उस पर बैन लगाया है आप लोगों ने।
अब सुन लीजिए, अब सुन लीजिए, सुनिए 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 सुनिए, थोड़ा ज्ञान ले लीजिए, सुनिए सुनिए, अरे सुनिए मोहतरमा सुनिए, हमारा राष्ट्र, हमारा राष्ट्रगान, हमारा
सुनाइए, टू नेशन थ्योरी पे जो बात कही थी ना बाबा साहब ने, वो पढ़ लीजिएगा एक बार, चूल्हे हिल जाएंगे ओवैसी साहब की उससे।
हमारा राष्ट्र, अरे सुनिए मोहतरमा, हमारा राष्ट्रगान है एक और हमारे राष्ट्रगीत हैं दो।
जी सुनाइए सुनाइए सुनाइए, सुन ही रहे हैं आपकी बहुत देर से।
हमारा, हमारे, हमारे राष्ट्रगीत हैं दो। हम लोग एक राष्ट्रगीत गाते हैं, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी, ये गुलसिता हमारा। तो ये भी राष्ट्रगीत है, कभी इस पर भी जोर दीजिए।
आप वन्दे मातरम कहिए ना, अशफाकुल्लाह खान ने गलत किया vande मातरम कहकर।
फिर मैंने आपसे कह दिया तो क्या इसे जगन मोहन रेड्डी ने नमाज पढ़ के गलत किया?
सारे जहां से अच्छा गाते हैं भाई साहब। आप, आप निकलिए, आप 15 अगस्त को, आप 15 अगस्त को अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी से बाहर निकलिए और जाकर देखिए कि इस देश का हर बच्चा सारे जहां से अच्छा गाता है।
नहीं, जगन मोहन रेड्डी ने, जगन मोहन रेड्डी ने नमाज पढ़ के, मैंने आपसे कहा ना, नहीं नहीं, आप नहीं, आप, आप समझ ही नहीं सकती क्योंकि आप, आप क्रांतिकारी सोच की नहीं है, आप सोच ही नहीं सकती।
कहां की बात कर रहे हैं आप?
अब राम पंडित, पंडित राम प्रसाद जी का नाम आगे बिस्मिल था, अब बिस्मिल लगाने से मुसलमान हो जाएंगे क्या वो,
मैं कह रही हूं कि आप vande मातरम पे चर्चा कीजिए, अशफाकुल्लाह खान के अंतिम शब्दों पर चर्चा कीजिए ना। वकार साहब, क्यों चूल्हे हिल रही हैं आप?
नहीं नहीं, एक मिनट Shubrastha,
किस,
है ना?
नहीं नहीं,
आप किस
अब राम
वन्दे मातरम नहीं हो सकता।
कॉन्स्टिट्यूएंसी को केटर करना चाहते हैं?
पंडित, पंडित राम प्रसाद जी के आगे नाम के बिस्मिल लगा, तो क्या बिस्मिल से वो मुसलमान हो जाएंगे?
vande मातरम इसीलिए नहीं हो सकता क्योंकि ऑल इंडिया एमआईएम के वारिस पठान कह चुके हैं, सर पे बंदूक तान दो, गले पर चाकू लगा दो, vande मातरम नहीं कहूंगा।
देखिए, आप हमारी बात तभी, हमारी
ये
कौन है
बात,
एक्सट्रीम रिएक्शन रहा है।
वारिस पठान?
दो छोटी छोटी बात,
देखिए हमारी बात,
लेकिन एक बात, एक मिनट Ajay Gautam जी, मैं आपके पास आऊंगी। असीम वकार, एक minute,
कौन
हमारी बात सिर्फ वही
hold
है वारिस पठान
समझ सकता
on please, hold on.
और कौन है
है,
मुझे एक बात बताइए
Asaduddin Owaisi?
हमारी बात सिर्फ वही समझ सकता है जो,
Prem Shukla जी, बीजेपी के सांसद
Asaduddin ओवैसी होते कौन है
जो देशभक्त है,
राकेश सिन्हा, एक
अशफाकुल्लाह खान की वतन
देश का
मिनट,
परस्ती के, के
वफादार है।
एक मिनट शांत हो
इनके
खिलाफ अपना बयान देने
जाइए।
जैसे देश के गद्दार
वाले?
Sayed Asim Wakar, Shubrastha, एक मिनट, एक मिनट, मेरा सवाल एक आपसे।
समझ ही नहीं सकते।
बीजेपी के सांसद राकेश सिन्हा राज्यसभा के vande मातरम का ये जो विरोध हुआ, विरोध करने वालों को मुस्लिम लीग की मानसिकता वाला कह रहे हैं। ये मुस्लिम नहीं, मुस्लिम लीग की मानसिकता क्या होती है?
ठीक कह रहे, क्योंकि मुस्लिम लीग ने ही पहले इसका विरोध किया। vande मातरम का हमारे कार्यक्रमों में, राजनीतिक कार्यक्रमों में, सार्वजनिक कार्यक्रमों में प्रथम विरोध मुस्लिम लीग का। वही मैंने कहा उसका पंडित मदन मोहन मालवीय ने जो उत्तर दिया है कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में, उसको भी कांग्रेस स्वीकारती नहीं है। यहाँ तो स्थिति होगी vande मातरम के कौम विशेष विरोध कर देगी, कौम विशेष के कुछ लोग, बहुत बड़ा कौम नहीं है वो,
मुस्लिम लीग ने विभाजन किया था, विभाजन किया था।
हाँ विभाजन किया था और vande मातरम का विरोध
और आज असीम वकार अगर कह रहे हैं मैं vande मातरम नहीं बोलूंगा, मौलाना कह रहे हैं vande मातरम नहीं बोलेंगे, तो आप मुस्लिम लीग से जोड़ रहे हो उन्हें।
क्योंकि कारण है उसका नहीं, उसका कारण नहीं, नहीं, नहीं सुने, नहीं सुन लीजिए, उसका कारण है मोहम्मद अली जी जिस एमआईएम का जो जन्म है रजाकारों की पार्टी के रूप में है, रजाकार जिन्ना के साथ थे, स्वतंत्रता के बाद थे, हैदराबाद मुक्ति आंदोलन 15 अगस्त 1947 के बाद का क्या घटनाक्रम है, और रजाकारों को परास्त किया कुछ लाइन को, क्योंकि ये पाकिस्तान में मिलना चाहते थे, जिन्ना के साथ जाना चाहते थे।
हाँ,
अभी तक जिन्ना बात करेंगे ये, ये अशफाकुल्ला खान को नहीं मानेंगे, जिन्ना
आप कह रहे हैं वन्दे
Prem Shukla,
को मानेंगे।
मातरम, vande matram ना बोलना।
Prem Shukla ji, कौन थे?
जिन्नाबाद है।
कौन थे?
जिन्ना मोहम्मद अली जिन्ना मुस्लिम
कौन थे?
जैसे लोगों को स्वीकार कर लिया।
लीग के अध्यक्ष जिसने विरोध किया,
कौन थे? कहाँ पैदा हुए, कहाँ रहे, कहाँ कौन थे?
आप लोग अफजल गुरु के साथ चले
आप नहीं जानते?
ना, मैं तो नहीं जानता,
जाते हैं, अफजल गुरु जैसे आतंकवादी के साथ चले जाते हैं।
अच्छा, बहुत अच्छी बात।
मैं
आपकी क्या
फिर आप
नहीं जानता जिन्ना
हैसियत है, क्या
आप
कौन है,
आइडियोलॉजी है, क्या मानसिकता है आपकी?
इतने अनजान लोगों को कहां से पकड़ लाई जो मौलवी जिन्ना को भी नहीं जानता?
सच्ची में मैं नहीं जानता जिन्ना कौन है।
अरे बा
आप जैसे लोग अफजल
ये किस किस
कौन थे?
गुरु को
नहीं
नेहा
समर्थन
थे
जी,
किस म्यूजियम से
कौन?
नेहा जी,
आए थे?
करते हैं जाकर, अफजल, अफजल गुरु की
नहीं कौन थे
नेहा जी अलाउ मी,
किस
पार्टी को समर्थन
अलाउ मी
किस म्यूजियम से आए?
करते हैं जाकर।
नेहा जी,
आप
ये?
अभी आपको बताएंगे
अच्छा आप बता दीजिए
आप कहां देशभक्त हैं?
जिन्ना कौन थे।
ना, ये जिन्ना थे कौन?
आपके बगल
गद्दार हैं आप,
जगन मोहन रेड्डी का एग्जाम्पल
बैठे हैं।
एक मिनट, एक एक करके।
अभी दिया।
असीम वकार
आप बता दीजिए ना,
आप गद्दार हैं प्रेम
कुछ, असीम वकार
आप
शुक्ला, गद्दार हैं,
रिस्पॉन्ड कर
बता दीजिए ना जिन्ना
गद्दार हैं,
रहे हैं प्रेम
आसिम
गद्दार
शुक्ला
कौन थे।
हैं।
को,
जिन्ना शैतान था
वकार ने,
फिर मैं आप दोनों के पास आती हूँ।
और आपने भगवान बना दिया
आसिम वकार
शैतान
Ajay Gautam,
ने
का नाम बार बार लेना आप,
Ajay Gautam मौलाना जी मैं आऊंगी आपके पास।
जगन मोहन रेड्डी का एग्जाम्पल
शैतान का नाम बार बार
एक minute,
दिया,
लेंगे आप,
Aseem Waqar and Prem Shukla
ये
शैतान का नाम लेने से
on screen.
कहा कि उन्होंने नमाज
बात रही है।
शैतान था
एक मिनट,
पढ़ी।
जिन्ना, और जिन्ना के साथ ये जा रहे थे।
अरे शैतान का नाम क्यों ले रहे हैं बार बार?
शैतान वन्दे मातरम का विरोध
वन्दे मातरम
आप ही कह रहे हैं कि जिन्ना, सुनिए,
करता है।
ना बोलना जिन्नाबाद है।
आप ही कह रहे हैं, आप ही कह रहे हैं जिन्ना शैतान
असीम वकार रिस्पॉन्ड।
यस है जिन्नाबाद।
था, आप ही शैतान का नाम ले रहे हैं बार बार, क्यों ले रहे हैं भाई शैतान का नाम?
देखिए, जिन्ना प्रेम शुक्ला के और बीजेपी के स्टार प्रचारक हैं।
इसलिए कि आप उसकी आराधना कर रहे हैं तो बंद कर दें।
जिन्ना स्टार प्रचारक हैं भारतीय जनता पार्टी के और प्रेम शुक्ला गद्दार हैं। इन्हीं ने अफजल गुरु की पार्टी को समर्थन दिया, उसके साथ सरकार चलाई।
लीजिए, सुन लीजिए। अब देखिए इनका मानसिक संतुलन ठीक नहीं है। ये बेचारे 23 मई के बाद जिनके लोगों के मानसिक संतुलन बिगड़े हैं उसमें कुछ चंद बचे लोगों में से हैं।
इन्हीं ने अफजल गुरु की हिमायत करने वाले लोगों को समर्थन दिया, उनके साथ सरकार चलाई। ये गद्दार लोग हैं। इन्हीं ने संविधान जलाने वाले लोगों को पंजाब में समर्थन दिया, जिन्होंने देश का संविधान जला दिया प्रकाश सिंह बादल ने।
लो सुन लो, लीजिए, सुन लीजिए। अभी आपके, आपके पूर्वजों का बखान कर दिया तो आपका, आपका जो बयान है
ये जाके वहां सरकार बनाते हैं। ये गद्दार हैं,
एक
वो
ये गद्दार
मिनट
बदल गया,
लोग हैं, ये देशद्रोही
असीम वकार इधर उधर
संविधान भूल गए।
हैं, ये गद्दार हैं, ये आतंकवादियों के साथ भी हैं, संविधान जलाने वालों के साथ भी हैं।
नहीं जाएंगे। देखिए, आप ऐसी बात करेंगे तो 15 मिनट में किसको खुला छोड़ने की बात थी और क्या
इनकी क्या हैसियत है?
देखिए सटक गई, सटक
करने की बात थी वो भी सामने आएगा।
ये हम उस देशों से
गई, सटक गई इनकी,
मत बोलिए असीम वकार, मत बोलिए।
बात करेंगे? ये गद्दार बैठे हुए गद्दार,
जिनके
सटक
नेहा जी
अपने घर
गई आपकी, सटक गई,
सेकंड,
शीशे के होते हैं ना,
सटक गई, चटक
ये गद्दार हैं। ये
वो दूसरों पर पत्थर नहीं फेंकते।
गई जनाब।
10 सेकंड में Ajay Gautam, जल्दी से 10
ये
देखिए, देखिए,
सेकंड।
अफजल गुरु की पार्टी को समर्थन देते हैं, अफजल गुरु की ताईद करने वाले लोगों को समर्थन देते हैं, ये संविधान जलाने वाले लोगों को सर, सरकार बनाते हैं जाकर उनके साथ।
जगन मोहन रेड्डी ने being a chief minister of the state इनका मन रखने के लिए नमाज पढ़ ली, लेकिन ये फिर भी कहते हैं चीफ मिनिस्टर कर ले, लेकिन हम फिर भी वन्दे मातरम् नहीं करेंगे क्योंकि हम एक खुदा की इबादत करते हैं।
ये गद्दार हैं, ये देशद्रोही हैं, ये गद्दार हैं। इनके साथ ये इनके साथ कोई बात नहीं हो सकती।
तो वसीम वकार मुझे ये बताओ, अगर एक खुदा की इबादत करते हो तो जो निजामुद्दीन औलिया की दरगाह पे जाके माथा क्यों रगड़ते हो, वहां किसकी वंदना करते हो?
ये गद्दार है, ये गद्दार
देखिए
अजमेर
हैं, ये
एक मिनट, एक मिनट,
शरीफ में जाते हो तो वहां किसकी
अफजल गुरु की पार्टी को
एक मिनट।
वंदना करते
समर्थन।
देखिए, ये पूरी जो डिबेट है ना, ये थी राष्ट्रगीत के ऊपर।
हो, वहां किसकी?
राष्ट्रगीत पर भिड़े हुए हैं सब, और ऐसे मौके पर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को याद करने की जरूरत है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जो कहते थे, रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम, ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, सबको सन्मति दे भगवान। नमस्कार।